प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद जम जम पिलाने से क्या फाइदा कभी गिरते हुए को उठाया नहीं बाद आसु बाहाने से क्या फाइदा मैं तो तैबा गया जियारत रोजे की जियारत करते हुए एक हया ला गया कभी माँ बाप की सेवा की ही नहीं सिर्फ दुआ ही करने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद जम जम पिलाने से क्या फाइदा मैं तो मस्जित गया और नसीहत सुनी तो नसीहत को सुन कर खाया ला गया जवानी में अबादत के फिकर ही नहीं तो भुडापी में अवसों से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद जम जम पिलाने से क्या फाइदा मैं तो खैरात दी मैंने सदका दे की सदका करते हुए खाया ला गया कभी भूके को खाना खिलाया नहीं लाखों कहित खैराते करने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद जम जम पिलाने से क्या फाइदा मैंने मक्का गया त्वाफिकाबे की त्वाफिकाबा की वक्त एक हया ला गया दिल से तोबा तो तुमने की ही नहीं आब जम जम के पीने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद जम जम पिलाने से क्या फाइदा मैंने कुरान पढ़ा मैंने हदीसे पढ़ी कुरा पढ़ते हुए एक हया ला गया मैंने इलम तो किसी को है बताया नहीं और इलम कहलाने से क्या फाइदा कभी प्यासे को पानी पिलाया नहीं बाद जम जम पिलाने से क्या फाइदा